हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो अगर आप स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं, मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहूँगा कि स्टॉक मार्केट में one of the most difficult decision क्या आता है? बहुत सारे लोग बोलेंगे कि एंट्री पॉइंट फाइंड करना, एग्जिट पॉइंट फाइंड करना, स्टॉप लॉस फाइंड करना, वो सारा डिफिकल्ट डिसीजन है। लेकिन इससे भी मोस्ट डिफिकल्ट डिसीजन ये है कि आपको REVERSAL आइडेंटिफाई करना, चाहे वो REVERSAL आपका रेजिस्टेंस लेवल के पास हो या फिर सपोर्ट लेवल के पास से हो। REVERSAL आइडेंटिफाई करना बहुत डिफिकल्ट डिसीजन होता है और अगर आप REVERSAL आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो आप अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं और अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को भी इंक्रीज कर सकते हैं। अगर मैं आपको बोलूं कि आप एक single candlestick के जरिए REVERSAL को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोग मेरी बातों पे यकीन ना करें, लेकिन आप ऐसा वाकई कर सकते हैं। अगर आप single candlestick के जरिए REVERSAL को आइडेंटिफाई कर लेंगे तो आप ईजिली REVERSAL फाइंड करके उसको वहाँ पे ट्रेड लेके अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं और उसको सीखते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आते हैं और यहाँ पे हम अदानी पोर्ट्स के डेली चार्ट पे आ रहे हैं और यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं कि आप single candlestick के जरिए REVERSAL को कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। लेकिन ये जो single candlestick pattern है इसको फाइंड करना डिफिकल्ट है, इसको आप इजीली फाइंड नहीं कर सकते हो। कैसे फाइंड कर सकते हो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे ये जो CANDLESTICK है आपको दिख रहा होगा, ये CANDLESTICK अगर आपको मिल जाता है वो भी कहाँ पे, रेसिस्टेंस लेवल के पास। ये चीज़ ध्यान रखना, ये CANDLESTICK हमें कहाँ पे चाहिए, ये CANDLESTICK चाहिए हमें रेजिस्टेंस लेवल के पास। अगर ये आपको सपोर्ट लेवल के पास या फिर रेंज बाउंड मार्केट में कहीं बीच में मिल जाता है तो फिर इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। ये हमें चाहिए कहाँ पे, रेसिस्टेंस लेवल के पास। अगर इस टाइप ऑफ CANDLESTICK मिल जाता है तो फिर ये REVERSAL का इंडिकेशन देता है, यानी प्राइस वहाँ से आपका नीचे की तरफ गिरेगा। अब यहाँ पे क्यों नीचे की तरफ गिरेगा, ये CANDLESTICK का बिहेवियर कैसा है। इस CANDLESTICK में देखिए ये आपका छोटा सा बॉडी है जिसको मैं येलो कलर से पेंट कर देता हूँ। उसके बाद ऊपर आपका देखिए पूरा का पूरा टेल है और नीचे में छोटा सा टेल है। मतलब इसका बिहेवियर क्या है, इसका साइकोलॉजी क्या है, मतलब यहाँ पे प्राइस आपका ऊपर की तरफ गया है, यानी जो रेजिस्टेंस लेवल है उसको ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकला है, लेकिन ऊपर पे यहाँ पे इसको कोई बायर्स नहीं दिखे। मतलब ये बायर्स के भरोसे प्राइस ऊपर ले गया, ऊपर जाने के बाद बायर ने धोखा दिया, बायर ने कोई बाइंग नहीं किया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद यहाँ पे सेलर्स ने मार्केट में एंट्री कर लिया और ज़बरदस्त सेलिंग किया। single candlestick पे ज़बरदस्त सेलिंग किया गया, फिर प्राइस आपका इसके ओपनिंग प्राइस से भी नीचे आके क्लोजिंग दिया है और रेजिस्टेंस लेवल से भी काफ़ी नीचे आके क्लोजिंग दिया है। ये CANDLESTICK का बिहेवियर है, मतलब single candlestick बता रहा है कि पावर का ट्रांसफर हुआ है बायर्स से सेलर्स में, और जैसे ही पावर का ट्रांसफर हो गया बायर से सेलर्स, मतलब यहाँ पे स्ट्रांग कौन हो गया, सेलर्स स्ट्रांग हो गया। तो ये single candlestick हमें कितना कहानी बता रहा है। बायर के भरोसे ऊपर गया था, बायर ने धोखा दिया और फिर सेलर्स मार्केट में हावी हो गए, सेलर्स ने मार्केट कंट्रोल कर लिया। अब यहाँ पे स्ट्रांग कौन है, सेलर्स स्ट्रांग है, मतलब प्राइस कहाँ जाएगा, नीचे जाएगा। ये जो स्टोरी बनता है जनरली तीन से चार CANDLE बनता है, लेकिन यहाँ पे single candlestick हमें ये सारा स्टोरी बता रहा है, इसलिए ये single candlestick हमें क्या हिंट करता है, ये single candlestick हमें REVERSAL का इंडिकेशन देता है। और इस टाइप ऑफ CANDLESTICK आपको खोजना थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, बहुत कम मिलेगा, लेकिन जब भी आपको ये CANDLESTICK दिख जाए, देख लीजिए, वापस से आप दर्शन कर लीजिए, ये CANDLESTICK जब भी आपको दिख जाए रेजिस्टेंस लेवल के पास, यहाँ पे देखिए हमने रेजिस्टेंस लाइन ड्रॉ कर लिया प्रीवियस प्राइस एक्शन के बेसिस पे, तो इसके आसपास अगर इस टाइप ऑफ CANDLESTICK दिखे आप इसके बाद सेल कर सकते हो और आपका प्राइस देखिए नीचे की तरफ गिरा है। लेकिन अगर यहाँ पे CANDLESTICK का कलर रेड होना चाहिए और दूसरा कंडीशन क्या है, नीचे वॉल्यूम ज़्यादा होना चाहिए। वॉल्यूम देखिए एवरेज वॉल्यूम से बहुत ज़्यादा वॉल्यूम है, बस दो ही कंडीशन है। इस तरह का CANDLESTICK मतलब ऊपर में long tail, price rejection from the top, rejection ही नहीं स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन होना चाहिए, नीचे में वॉल्यूम भी ज़बरदस्त होना चाहिए, फिर आपका प्राइस नीचे गिरेगा ही गिरेगा। तो इस तरह के single candlestick से आप मार्केट के REVERSAL को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक और मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, थोड़ा सा हम पीछे आते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी ऊपर में प्राइस का रिजेक्शन हुआ है फ्रॉम द टॉप, लेकिन यहाँ पे बॉडी का साइज काफ़ी बिग है, यानी ये single candlestick हमें REVERSAL का हिंट नहीं देगा। यहाँ पे हमें क्या चाहिए, इसका ट्विन CANDLE चाहिए, मतलब ऐसा ही आइडेंटिकल CANDLE हमें एक बार और चाहिए। अब यहाँ पे देखिए लगातार दो CANDLESTICK ऐसा बना है जहाँ पे प्राइस का रिजेक्शन हुआ है फ्रॉम द टॉप. अगर इस तरह का दो CANDLESTICK में मिल जाता है, दोनों में ऊपर में लंबा टेल होना चाहिए, यानी दोनों CANDLESTICK का कलर रेड होना चाहिए और ऊपर में लंबा टेल होना चाहिए और लगातार बनना चाहिए। बीच में कोई एक CANDLE बन गया तो फिर उसका काम खत्म है। लगातार इस तरह CANDLE बनना चाहिए और पहले वाले लो को ब्रेक करके नीचे भी जाना चाहिए। दो तीन कंडीशन से ध्यान देना, लगातार दो CANDLE बनना चाहिए, पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा पॉइंट, इसका जो लोएस्ट पॉइंट है उसको ब्रेक करना चाहिए और उसके बाद वॉल्यूम पे भी देख सकते हैं, एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा वॉल्यूम होना ही चाहिए और ये हुआ भी है। तो इसके बाद single candlestick की जगह पे हम ये दो CANDLESTICK को भी हम यूज करके REVERSAL को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। उसके बाद देखिए प्राइस आपका नीचे की तरफ गिरा है। तो ये सारा ईजी मेथड है REVERSAL को आइडेंटिफाई करने का और इस तरह का ईजी मेथड आपको बहुत कम देखने को मिलेगा, लेकिन मेथड ईजी है, पैसा बनाना ईजी नहीं है।
मैं कभी नहीं बोल रहा हूँ कि स्टॉक मार्केट से इजी मनी आपको मिलेगा, कभी नहीं मिलेगा, चाहे कितना भी बुलिश या बेरिश मार्केट हो, कभी नहीं मिलेगा। लेकिन आप यहाँ से पैटर्न आइडेंटिफाई कर सकते हो, इसके बेसिस पे आपको एंट्री भी सही टाइम पे लेना है। एंट्री यहाँ पे अब आपको कहाँ पे लेना है, अब देखिए यहाँ पे हमें ट्विन CANDLESTICK चाहिए, तो दो CANDLESTICK बनने के बाद तीसरा रेड CANDLE फॉर्म होना चाहिए। रेड CANDLE फॉर्म हुआ है तो यहाँ पे हम एंट्री ले लेंगे, यानी यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ जाएंगे। स्टॉप लॉस हमारा यही होगा एसएल। यहाँ पे आपको देखना, अगर आपके पास रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवर में है तो ट्रेड लीजिए, नहीं है तो छोड़ सकते हैं, ज़बरदस्ती नहीं है, क्योंकि यहाँ पे दो CANDLESTICK बन रहा है, हम single candlestick पे जाएंगे और यहाँ पे कभी-कभी आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवर में नहीं भी हो सकता है। और ये अगर आपको एफ एन ओ स्टॉक से बनता है तभी आप सेल साइड की तरफ जा सकते हैं, नहीं तो हम बाय वाला भी बताएंगे। तो यहाँ पे प्राइस आपका नीचे की तरफ ही गिरा है, ठीक है, और एंट्री मेरा हो गया, स्टॉप लॉस हो गया, टारगेट प्राइस आप अगला सपोर्ट लेवल रख सकते हैं। यहाँ पे भी देख सकते हैं प्रीवियस प्राइस एक्शन के बेसिस पे ये जो लाइन बनेगा वो आपका एक सपोर्ट लेवल बनता हुआ दिखेगा। और देखिए यहाँ पे आया है प्राइस ऊपर की तरफ निकला है, यानी तो अपना एक परसेंट दो परसेंट का टारगेट प्राइस भी रख सकते हैं। डिफरेंट मेथड है टारगेट प्राइस फाइंड करने का। तो इस तरीके से आप REVERSAL को आइडेंटिफाई कर सकते हैं single candlestick के जरिए। अब यहाँ पे हम कुछ और एग्जांपल देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए नीचे में, नीचे में आपको इस तरह का CANDLESTICK दिखना चाहिए, strong rejection of price from the bottom. अब यहाँ पे क्या हुआ है, प्राइस नीचे आया है सेलर्स के भरोसे, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे आपका बायर्स नहीं सेलर्स ने धोखा दिया है। उसके बाद नीचे में क्या है एंट्री किया है, नीचे में बायर्स ने एंट्री किया है और strong rejection of price from the bottom, that means to aggressively buyers entry किए और उसके बाद प्राइस आपका ऊपर की तरफ निकला है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वॉल्यूम पे भी गौर करना है, निगेटिव वॉल्यूम है लेकिन वॉल्यूम ज़्यादा नहीं है, लेकिन यहाँ पे अगर निगेटिव वॉल्यूम ज़्यादा हो जाता, निगेटिव वॉल्यूम इस बराबर रहता तो फिर हम इसको कंसीडर नहीं करते, इसको यहीं पे हम ड्रॉप कर देते। निगेटिव वॉल्यूम है लेकिन छोटा सा है और यहाँ पे हम इंतजार करेंगे पॉजिटिव वॉल्यूम आने का, ग्रीन CANDLE फॉर्म होने का, एंट्री लेने के लिए। अब यहाँ पे देखिए अगला CANDLE भी आपका रेड बना है, हम एंट्री नहीं लेंगे, हमें इंतजार है ग्रीन CANDLE का। अगला ग्रीन वॉल्यूम ग्रीन CANDLE, यानी इसके बाद हम इस लेवल के करीब यहाँ पे हम अपना एंट्री पॉइंट बना सकते हैं। एंट्री पॉइंट बन गया, स्टॉप लॉस हम यहाँ पे रख लेंगे और उसके बाद टारगेट प्राइस हमारा इस लेवल के आसपास हो जाएगा और जैसे ही टारगेट प्राइस ऊपर आता जाएगा अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते चलिए। यानी अगर आप स्टॉक्स में ट्रेड करें तो हर एक एक परसेंट के मूव के बाद स्टॉप लॉस आप अपना zero point two five percent ऊपर लेते आइए और जैसे ही दो परसेंट का मूव किया तो उसके बाद आपको लॉस नहीं होना चाहिए, उसके बाद आपका जो भी बाइंग प्राइस है उसके आसपास या उससे थोड़ा सा ऊपर अपना स्टॉप लॉस ले आए और इस तरीके से आप स्टॉप लॉस को ट्रेल करते चलेंगे। मार्केट नीचे भी आता ऊपर जाने के बाद तो आपको अल्टीमेटली प्रॉफिट होगा।
अब यहाँ पे हम एक और एग्जांपल लेते हैं। इस तरह का CANDLESTICK भी आपको single candlestick है, लेकिन ये आपको REVERSAL का हिंट करता है। इसी तरह का CANDLESTICK है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ, स्ट्रॉन्ग ग्रीन बॉडी है और ये भी यही दिखा रहा है कि strong rejection of price from the bottom, bottom से प्राइस का स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन हुआ है। और इसमें अगर आपका ग्रीन बॉडी बन जाए और ऊपर में अगर आपका यहाँ पे रेड बॉडी बन जाए, तो समझ लीजिए कि ज़बरदस्त प्राइस का रिजेक्शन हुआ है। तो यहाँ पे आप समझ जाइए कि प्राइस का ज़बरदस्त रिजेक्शन हुआ और जब भी रिजेक्शन होता है प्राइस का स्ट्रांगली, उसके बाद मार्केट आपका REVERSAL दिखाता है। यहाँ पे भी देखिए प्राइस का रिजेक्शन हुआ है, उसके बाद मार्केट ऊपर गया और यहाँ पे पॉजिटिव वॉल्यूम है। तो हम क्या करेंगे, अगले CANDLE के ओपन होते एंट्री करेंगे, यानी ये हमारा यहाँ पे एंट्री पॉइंट बन जाएगा और सपोर्ट लेवल से थोड़ा नीचे हम अपना स्टॉप लॉस रख के टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। ये टारगेट प्राइस होगा और मैंने आपको बता ही दिया था टारगेट के लिए क्या करना, दो परसेंट के बाद टारगेट प्राइस आपको बाइंग प्राइस के करीब या ऊपर ले आना और हर एक एक परसेंट के मूव के बाद अपना जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है उसको इंक्रीज करते चलना। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, चार्ट को थोड़ा सा मैं छोटा करता हूँ। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप टाइम फ्रेम देख सकते हैं। यहाँ पे हमने सितंबर से लेके आपका ऑलमोस्ट दिसंबर तक, यानी चार महीने का डेटा उठाया और चार महीने में हमें कितना एंट्री पॉइंट मिला, एक यहाँ पे और दूसरा यहाँ पे, तीसरा यहाँ पे, चौथा यहाँ पे, दो ऊपर दो नीचे। मतलब यहाँ पे हमें बहुत कम एंट्री और एग्जिट पॉइंट मिल पाता है, यानी बहुत कम यहाँ पे हमें REVERSAL देखने को मिलता है single candlestick के जरिए। इसका भी इलाज हमारे पास है। यहाँ पे अगर हम दो या तीन CANDLESTICK को ले तो यहाँ पे हमें मल्टीपल REVERSAL का आइडिया मिल जाएगा। वो हम अगले वीडियो में कवर करेंगे, जहां पे हम सिंगल नहीं दो तीन CANDLESTICK के जरिए REVERSAL को आइडेंटिफाई करेंगे। REVERSAL चाहे रेजिस्टेंस लेवल के बेसिस पे हो या फिर सपोर्ट लेवल के बेसिस पे। इस वीडियो में हम सिर्फ single candlestick के जरिए फाइंड करने की कोशिश करेंगे। मैं आपके लिए कॉन्सेप्ट एकदम सिंपल कर रहा हूं ताकि आपको सिंप्लिसिटी से समझ में आ जाए, लेकिन हमेशा याद रखना है जो मैं वीडियो में बता रहा हूँ ये सब कुछ आप सिंपली आइडेंटिफाई कर लेंगे, लेकिन पैसा बनाना सिंपल नहीं है। कहीं भी आपको ईजी मनी नहीं आएगा, आपको मार्केट में टाइम देना पड़ेगा, एक्सपीरियंस गेन करना पड़ेगा, वही एक्सपीरियंस आपको पैसा बना के देगा। मेरे वीडियो देखने से आपको पैसा नहीं बनने वाला, ये भी चीज़ आपको समझ लेना है। अगर आप मेरा वीडियो देख लेते हैं, कल जाके ट्रेड करोगे, गारंटीड नुकसान होगा। यहाँ पे आपको अपना एक्सपीरियंस गेन करना, फिर आपको अपना एक्सपीरियंस पैसा बना के देगा। चलिए यहाँ पे हम कुछ और एग्जांपल देखते हैं जहाँ पे हम single candlestick के जरिए REVERSAL को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, हम यहाँ पे कोल इंडिया के डेली चार्ट पे ही आ रहे हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं सेम टाइप ऑफ CANDLESTICK हमें यहाँ पे भी देखने को मिला है। और ये कहाँ बनना चाहिए, ये रेजिस्टेंस लेवल के पास बनना चाहिए। और अगर आप लाइन ड्रॉ करोगे प्रीवियस एक्शन के बेसिस पे तो ये हमारा रेजिस्टेंस लाइन बन जाएगा। इसके करीब बना है, मतलब यहाँ से क्या आने वाला, REVERSAL आने वाला। क्यों आने वाला, कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। प्राइस ऊपर गया, बायर्स ने धोखा दिया, प्राइस नीचे आया क्योंकि सेलर्स ने मार्केट को कंट्रोल किया, सेलर्स स्ट्रांग हुए, प्राइस आपका नीचे की तरफ गिरा। बस आपको एक CANDLESTICK आइडेंटिफाई करना। ये CANDLESTICK कभी-कभी आपको महीनों लग जाएंगे फॉर्म होने में, कभी-कभी चार पाँच महीने के बाद एक बनता है। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल पे आते हैं और अगला एग्जाम्पल है हमारा विप्रो के डेली चार्ट में। अब विप्रो के डेली चार्ट में भी देख सकते हैं, अब यहाँ पे भी हमारा रेजिस्टेंस लेवल है, प्रीवियस प्राइस एक्शन के बेसिस पे हमने रेजिस्टेंस लाइन ड्रॉ कर लिया। अब देखिए रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक किया है single candlestick, लेकिन वापस से रिजेक्शन देखने को मिला है, strong rejection from the top, that means to buyers का भरोसा टूटा है, बायर्स कमजोर हो गए, सेलर्स ने एंट्री किया और सेलर्स यहाँ पे क्या हो गए, स्ट्रांग हो गए। जब सेलर्स स्ट्रांग हुए मतलब मार्केट पे कब्जा किसका, मार्केट पे सेलर्स का कब्जा। जब भी सेलर्स का कब्जा होगा प्राइस क्या होगा, नीचे गिरेगा, उसके बाद प्राइस आपका नीचे गिरा है। अब यहाँ पे एंट्री क्या लेना, वापस से मैं आपको एक बार बता रहा हूँ, एंट्री, एग्जिट और स्टॉप लॉस भी ये क्रूशियल रहता है। अब यहाँ पे रेड CANDLE बना, वॉल्यूम देखेंगे, वॉल्यूम देखिए एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा है। यहाँ पे दूसरा CANDLE ओपन होते ही हम यहाँ पे क्या लेंगे, एंट्री लेंगे। स्टॉप लॉस आपका हाईएस्ट पॉइंट पे ही रखना है। रिस्क रिवार्ड रेशियो फेवर में है तो ट्रेड लीजिए, नहीं फेवर में है तो छोड़ दीजिए। एटलीस्ट ये आपको बता रहा है कि यहाँ पे बाई नहीं करना, मतलब आपको ये ट्रैप से ही बचा रहा है और बता रहा है कि मार्केट नीचे जाने वाला है। अगर आप डिलीवरी में भी बाई करने की सोच रहे हैं तो यहाँ पे आप बाई नहीं करेंगे, आप बाई करेंगे कहाँ पे, जहाँ पे ये सपोर्ट बनाता हुआ दिखेगा, या नीचे में मार्केट जहाँ पे रुकता हुआ दिखेगा वहाँ पे बाई करेंगे। तो इससे आप मल्टीपल बेनिफिट ले सकते हैं। ये सिर्फ ट्रेडर के लिए नहीं, इन्वेस्टर के लिए काम आने वाला। अगर आपको विप्रो में इन्वेस्टमेंट करना है, आपने ये CANDLESTICK देख लिया, तो आप इसके बाद क्या यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करोगे, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने के बाद प्राइस नीचे आएगा, आपको पता है प्राइस नीचे आएगा, तो जो काम आप 680 के लेवल पे एंट्री कर सकते थे वही आपने एंट्री लिया 600 के लेवल पे, यानी आपका यहाँ पे कितना बच गया, लगभग 10 से 12% का आपने सेविंग कर लिया। अगर आपने यहाँ पे एंट्री लेता, मार्केट 10-12% गिरता, फिर आपको मार्केट ऊपर जाता तो यहाँ पे बेनिफिट मिलता, मतलब आपको यहाँ पे प्राइस आने के बाद कुछ बेनिफिट नहीं मिला। लेकिन अगर आपने ये चीज़ आइडेंटिफाई कर लिया, आप इन्वेस्टमेंट ही कर रहे हो, तो आप यहाँ पे एंट्री करोगे, उसके बाद प्राइस आपका ऊपर गया, तो यहाँ पे जो आपका नुकसान हो सकता था उस नुकसान से बचाया और उसके बदले आपको यहाँ पे लगभग 10% का प्रॉफिट बना के दिया। ये STRATEGY सिर्फ ट्रेडर के लिए काम नहीं आने वाला, इन्वेस्टर के लिए भी काम आने वाला। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में कहाँ पे आप एंट्री लोगे वो भी आपका 5 से 10% का प्रॉफिट बना देता है। शॉर्ट टर्म मैटर करता है, लॉन्ग टर्म में कुछ ज़्यादा मैटर करता नहीं है, फिर भी आपको शॉर्ट टर्म मनी दे रहा है तो पैसा किसको काटता है, सबको प्यारा होता है। इसलिए इस तरीके से आप single candlestick के जरिए REVERSAL को आइडेंटिफाई कर सकते हो। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।